नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आप एक pico machine नई लेने जा रहे हैं तो आप किस तरीके से ख़रीदें, क्या-क्या चीज़ें उसमें देखना है, कितना प्राइस होना चाहिए और आपको पट्टे वाली लेना है या फिर आपको लेना है मान लीजिए जो गियर वाली होती है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा गियर वाली और पट्टे वाली में क्या फ़र्क होता है वो भी बताऊंगा और आपको कौन सी ख़रीदनी चाहिए, तो फुल जानकारी इस वीडियो में देंगे। और यहाँ पर देखिए हमारे पास pico machine ये है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो देखिए अगर आप एक pico machine ख़रीदने जा रहे हैं तो आपको सबसे पहले ये डिसाइड करना होगा कि आपको करना क्या है, क्योंकि pico machine से सिर्फ पीको ही नहीं होती है, कढ़ाई भी होती है और आप इससे सिलाई भी लगा सकते हैं। तो आपको कढ़ाई भी करना है, साथ में सिलाई भी करना है और पीको भी, यानी कि तीनों काम करने हैं या फिर सिर्फ और सिर्फ पीको ही करना है। तो सबसे पहले ये आपको डिसाइड करना होगा। अब मान लीजिए आपको अगर तीनों काम करने हैं तो आपको लेना होगी मशीन आपको ये पट्टे वाली। अभी मैं आपको दिखाऊंगा पट्टे वाली और और गियर वाली कैसी होती है। तो आपको लेना होगी एक पट्टे वाली मशीन। अब ऐसा क्यों है वो मैं आपको बताऊंगा। और मान लीजिए आपको सिर्फ पीको पीको ही करना है और आपको कुछ भी नहीं करना है तो आपको गियर वाली ले लेना चाहिए बिना किसी प्रॉब्लम के, वो बिल्कुल ही परफेक्ट रहेगी। सबसे पहले अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि पट्टे वाले और गियर वाली में क्या फ़र्क होता है। तो हम सबसे पहले इसको पलटते हैं और आपको दिखाते हैं, उसके बाद मैं आपको हर चीज़ बताता हूँ। तो देखिए जैसे कि ये pico machine है और यहाँ पर ये देखिए ये लगा हुआ है पट्टा, तो ये पट्टे वाली है। और यहाँ पर जब आपका गियर लगे होते हैं, जैसे मैं दिखाता हूँ, ये बड़ी मशीन है और इसी की तरह ये देखिए गियर लगे हैं, ऐसे ही pico machine में गियर लगे होंगे और ये पट्टा नहीं होगा। तो आपको पट्टे वाली और गियर वाली समझ में आ गई होगी कि इनमें दोनों में क्या फ़र्क होता है। जो पट्टे वाली है वो पुरानी है, मतलब पहले से ही चलती आ रही है, तो इसमें आप कढ़ाई कर सकते हैं, सिलाई कर सकते हैं और पीको कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बस इसमें एक प्रॉब्लम होती है, अगर आपकी ज़्यादा दिन रखी रही तो ये भारी चलने लगती है, क्योंकि पट्टा इसका जो है वो जाम हो जाता है। लेकिन आप अगर अगर आप कंटिन्यू इसको चलाते रहेंगे तो ये फ्री रहती है बिना किसी प्रॉब्लम के। अब मैं आपको बताता हूँ गियर वाली। तो गियर वाली में जो कढ़ाई है वो अच्छे से नहीं आप कर सकते, सिलाई जो है वो साफ़ नहीं, उसमें कढ़ाई साफ़ नहीं होती है, यानी कि इस कढ़ाई की जो टाँका है वो इतना अच्छा नहीं आएगा और जो है धागा भी तोड़ेगी और मतलब और भी ज़्यादा प्रॉब्लम करती है। क्योंकि मैं लेने गया था तो हर चीज़ मैंने पूछ ली थी। तो यहाँ पर जो है कढ़ाई के लिए बेस्ट है, लेकिन पीको उस वाली मशीन से जो है वो वेस्ट हो जाएगी। पी सिर्फ पीको के लिए चाहिए तो वहाँ बिना किसी प्रॉब्लम के उसको ले सकते हैं, बहुत ही ठीक रहेगा। वो रखे रखे जाम भी नहीं होती है। उसका एक फ़ायदा ये है कि इसका जैसे कि आप पाँच छः सात साल आप चला लें इसको, पाँच साल भी अगर चला लें उसके बाद क्या है धीरे धीरे जो है इसका पट्टा जो है वो लूज हो जाता है, फिर दोबारा से आपको डलवाना पड़ता है। लेकिन वो गेयर वाली जो होती है वो उसका पट्टा तो होता नहीं है, गेयर होते हैं, तो उसमें जो है आपको डलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कुछ भी, तो वो चलती रहती है। तो इसलिए वो है उस काम में वो बेहतर है। पर जो है अगर आप सिर्फ पीको चाहिए पीको के लिए तो आप गेयर वाली ले लें, अगर आपको दोनों तीनों काम करने हैं तो आप जो है ये पट्टे वाली ले लें। अब बात करते हैं ये मशीनें मोटर से चलेगी या नहीं चलेंगी। तो देखिए दोनों मशीनें मोटर से चलेंगी, मोटर से चला सकते हैं आप, हाथ से चला सकते हैं। ये हाथ वाला हैंडल लगा भी मैं आपको चला के दिखाऊंगा। और जो है पावदान से भी इसको चला सकते हैं, दोनों मशीन, गेयर वाली भी और ये वाली भी। तो ये मोटर वाला क्लियर हो गया। इनके पावदान की बात करते हैं तो छोटी मशीन के पावदान पे आप आसानी से इनको रख सकते हैं, ये आ जाएंगी जैसे कि ये रखी हुई है। और बॉक्स पे रख के भी हाथ से भी चला सकते हैं। कुछ बनाना हो, मान लीजिए पीको की सिर्फ मशीन है और आपको ब्लाउज वगैरह कुछ बनाना हो तो बना सकते हैं इससे, ये पट्टे वाली से। तो देखिए इस मशीन की बात करते हैं तो ये हमको चौवन सौ रुपये की मिली है, चौवन सौ की शायद बावन सौ की, इतना मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन बावन सौ की या फिर चौवन सौ की ये मशीन हमको दी है बिना पावदान के। मतलब पावदान तो कोई मतलब नहीं, सिर्फ मशीन और मशीन हमको मिली है, खाली इंजन जो है ऊपर का ये हमको बावन सौ रुपये का मिले है। अगर आपको पावदान चाहिए अलग से तो आपको दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा डालना होंगे, तो वही आप उसमें दो हज़ार प्लस कर सकते हैं, तो वो बन जाएगी आपकी लगभग चौहत्तर सौ की। और साहेब की है ये। अगर आपको ऊषा वगैरह की मशीन चाहिए तो आपको लगभग नौ हज़ार साढ़े नौ हज़ार की वो मिलेगी, दस हज़ार की इस, क्योंकि वो महंगी आती है ऊषा कंपनी की मशीन। और ये जो है ये काम एक ही करती हैं, तो आप चाहें तो ये इस टाइप से ले सकते हैं, चाहे आप कंपनी के ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है। ओके, तो अब देखिए मैं हाथ से इसको चला के दिखाता हूँ। तो ये देखिए, तो मतलब हाथ से भी आप बेहतरीन तरीके से इसको चला सकते हैं और पावदान से भी इसको चला सकते हैं, मोटर से भी चला सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन आल पे क्लिक कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।